दोस्तों, बिहार होमगार्ड बहाली 2011 के सफल अभ्यर्थियों का आज भी धरना प्रदर्शन जारी है। दोस्तों, आप सभी को मालूम होगा कि जुलाई 2011 में होमगार्ड की भर्ती पूरे बिहार के लिए निकाली गई थी। बहुत जगह भर्ती प्रक्रिया समाप्त हो गया है, बहुत जगह आपको भर्ती चल रही थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो सफल अभ्यर्थी हैं वेटिंग लिस्ट में रखे गए हैं, उनका आज भी धरना प्रदर्शन स्टार्ट है, यानी चालू है। और अनिश्चित काल धरना प्रदर्शन भोजपुर जिले में आज लगभग 26 दिन से चल रहा है, लेकिन इनका कोई सुनने वाला नहीं है। आप लोग दोस्तों आज के पेपर में भी पढ़ सकते हैं, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर प्रभात खबर द्वारा प्रकाशित किया गया है 9 नवंबर 2024। आप लोग देख सकते हैं, जब तक नियुक्ति नहीं होगी तब तक धरना रहेगा जारी। राम पुकार यानी जो आपका इन लोग का अध्यक्ष है उनके द्वारा बताया जा रहा है। दोस्तों देख सकते हैं बहुत दिनों से यह होमगार्ड सफल अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन पर बैठे हैं। आपको छठ पूजा बीत गया, दीपावली भी बीत गया, उसमें भी यह लोग घर नहीं गए थे, लेकिन एक छोटा से भी अधिकारी इनसे आकर नहीं मिले हैं अभी तक कि क्या होगा, कि इस पर निर्णय क्या कैसे होगा, कोई जानकारी इन लोग के पास भी नहीं है और कोई इस पर बात करना भी नहीं चाह रहा है। आप लोग देख सकते हैं होमगार्ड के सफल अभ्यर्थियों को धरना जारी। आरा से दोस्तों, आरा भोजपुर जिले से यह खबर है। होमगार्ड के सफल अभ्यर्थियों को धरना शुक्रवार को छब्बीसवें दिन भी जारी रहा। होमगार्ड अभ्यर्थियों ने कहा कि हम लोग दीपावली और छठ पूजा इस धरना स्थल पर ही बिता हैं और हम लोग अपने परिवार एवं बाल बच्चे को छोड़कर टेंट में रहने का मजबूर हैं। जिस तरह से जिला प्रशासन और बिहार सरकार का रवैया है। संघ के अध्यक्ष राम पुकार ने कहा कि होमगार्ड की रिक्त सीटों पर 2011 के सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाए। जब तक नियुक्ति पत्र नहीं मिलता है तब तक हम लोग हटने वाले नहीं हैं, चाहे हम लोगों में से किसी का जान भी चली जाए, क्योंकि सीतामढ़ी, सहरसा, मधुबनी, गया और ऐसे तमाम ज़िले हैं ये में नियुक्ति कराई गई है। उसी तरह भोजपुर में भी कराई जाए। उन्नीस सौ चौरासी से भोजपुर ज़िले में भर्ती नहीं कराई गई है। 2011 में भोजपुर ज़िले में विज्ञापन जारी किया गया था और विभाग लापरवाही में 11 साल बाद भर्ती की गई, जिसमें भी कई रिक्त पद बचा है। और 2006 की भर्ती अभी भी 2024 में हुई, उसमें कई रिक्त पद बचे हुए हैं। उस रिक्त पदों पर अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाए। हम अपने आप से ज़्यादा जिला अधिकारी पर पूर्ण विश्वास है और उन्हें आश्वासन भी दिया है कि इस विश्वास पर हम सभी अभ्यर्थी धरना पर बैठे हैं। यानी दोस्तों अभ्यर्थी को कहना है कि हम लोग को जिला अधिकारी आश्वासन भी दिए हैं कि भर्ती होगा, इस प्रकार से जो भी आश्वासन दिए हैं, लेकिन यहाँ पर अभी कोई इन लोगों का सुनने वाला नहीं है। इतने दिन से धरना प्रदर्शन अपने बाल बच्चे से दूर होकर यह धरना पर बैठे हैं, लेकिन कोई सुनने वाला नहीं है। बड़े-बड़े नेता आते हैं जब चुनाव के समय होता है, आपको वोट ले लेते हैं, लेकिन आज इन लोग के साथ कोई खड़ा नहीं है और इतने अभ्यर्थी यह टेंट में अपना गुजारा कर रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ठंडा के समय आ रहा है, फिर भी यह लोग अपने हक के लिए इस टेंट में ले हटने वाले नहीं हैं। इस प्रकार से यह लोग बता रहे हैं कि हमारा जान भी चला जाएगा फिर भी हम हटने वाले नहीं हैं, इस प्रकार के यह लोग बता रहे हैं। तो दोस्तों इस खबर को लेकर आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, नमस्कार।